Hello champions, welcome to Math Dimag Wala. Uh, as we have to we have started quadrilaterals from last lectures. So इससे पहले मैंने Quadrilateral के बारे में आपको बेसिक थ्योरी बता दी थी कि Quadrilateral होता क्या है और उसकी समथिंग समथिंग उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करवा दिए थे मैंने, ठीक है। आज हम उसको आज कंटिन्यू करने वाले हैं। सो पेन और कॉपी उठाओ बच्चों और स्टार्ट हो जाओ मेरे साथ। Okay, so let's start. तो आज हमको पढ़ना है बच्चों types of quadrilaterals. ये भी आप बचपन में पढ़ के आ चुके हैं, types of quadrilaterals. मैं यहाँ पे नाम लिखते जाऊंगा बच्चों, आप मुझे उसकी डेफिनेशन बताते जाएंगे, ठीक है। Types of quadrilaterals. अब ये types of quadrilaterals कितने, कौन कौन से टाइप के quadrilaterals होते हैं? अच्छा, Quadrilateral किसको बोलते हैं? पिछले लेक्चर में मैंने बताया था, जल्दी बोलो फटाक से। Which has four sides, है ना, जिसके फोर साइड्स होते हैं उसको हम क्या बोलेंगे? Quadrilateral बोलेंगे। तो Quadrilateral के टाइप्स सबसे पहले आता है फर्स्ट ट्रेपेजियम। सुना है आपने? यस सर, सुना है हमने, बिल्कुल सुना है, है ना। ट्रेपेजियम उसको बोलते हैं जिसकी एक ऐसा शेप जिसकी दो साइड्स क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं। A shape which has two sides, exactly two sides parallel to each other, exactly two sides parallel to each other. जैसे कि ये दो साइड्स हैं, है ना। अब ये Quadrilateral का टाइप है तो ऑब्वियस बात है कितने साइड्स होने चाहिए इसमें, फोर साइड्स होने चाहिए। फोर साइड्स होनी चाहिए जिसमें से दो साइड्स, एग्जैक्टली टू साइड्स क्या होंगे, एक दूसरे के पैरेलल होंगे। तो एक दूसरे के पैरेलल हमने बना दिया। अब ये दो साइड मैं ऐसे बनाऊंगा, this is called trapezium. इसको बोलेंगे नॉन पैरेलल साइड्स। ये हमारे नॉन पैरेलल साइड्स हैं, है ना, ये और ये, और ये हमारा पैरेलल साइड, ये और ये, ठीक है। तो टू एग्जैक्टली पैरेलल साइड्स अगर आपको किसी Quadrilateral मिल जाए तो वो कौन सा Quadrilateral होगा? ट्रेपेजियम होगा, ठीक है। ट्रेपेजियम एक और होता है, इसको बोलते हैं आइसोसेलेस, आइसोसेलेस ट्रेपेजियम, आइसोसेलेस ट्रेपेजियम। अब आइसोसेलेस ट्रेपेजियम क्या होता है? पहली बात तो हमको एग्जैक्टली दो साइड्स को हमको हमेशा क्या करना है, पैरेलली ड्रॉ करना है, ठीक है। अब ये जो दो नॉन पैरेलल साइड्स है, आइसोसेलेस मतलब क्या होता है, जिस ऐसा आइसोसेलेस ट्रायंगल किसको बोलते हैं, जिसमें दो साइड्स क्या होती है, इक्वल होती है, उसको आइसोसेलेस ट्रायंगल बोलते हैं। आइसोसेलेस ट्रेपेजियम किसको बोलेंगे, जिसके दो जो नॉन पैरेलल साइड्स है वो क्या होंगे, इक्वल होंगे। ये दोनों क्या होंगे, नॉन पैरेलल साइड्स जब क्या हो जाए, इक्वल हो जाए, तब हम उसको आइसोसेलेस ट्रेपेजियम बोलेंगे, अदरवाइज ओनली ट्रेपेजियम।
क्लियर है? ट्रेपेजियम अ शेप या फिर trapezium a four sides figure, a four sides figure which has exactly two parallel sides is called trapezium. ठीक है, a four sides figure which has exactly two parallel sides and two equal non-parallel sides, two equal non-parallel sides is called isosceles trapezium. Is it clear? ठीक है, ट्रेपेजियम किसको बोलेंगे? एग्जैक्टली दो साइड्स क्या हो जाए, पैरेलल हो जाए तो उसको ट्रेपेजियम बोलेंगे। और जो दो नॉन पैरेलल साइड्स है अगर वो दोनों भी इक्वल हो जाए, पैरेलल नहीं, वो दोनों भी क्या हो जाए, इक्वल हो जाए, तब वो क्या कहलाएगा, आइसोसेलेस ट्रेपेजियम कहलाएगा। क्लियर है? तो ये दो पॉइंट अच्छे से क्लियर हो गए। थर्ड आता है आपका पैरेललोग्राम। ये तो बचपन से पढ़ा हुआ है सर, सिक्स्थ क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हैं पैरेललोग्राम। ठीक है, जिसको ये सारी चीज़ें आती हैं वो आप इंटू टू करके वीडियो को, लेक्चर को देख सकते हैं या फिर फॉरवर्ड करके आगे देख सकते हैं। आगे आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा, है ना, एज यूजुअल। थ्योरम्स भी करेंगे बच्चों आज। ठीक है, तो पैरेललोग्राम, पैरेललोग्राम किसको बोलते हैं? पैरेललोग्राम हम, this is called parallelogram. एक ऐसा शेप, एक ऐसा Quadrilateral, एक ऐसा Quadrilateral जो क्या होता है, जिसके ऑपोजिट साइड्स एक दूसरे के क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं। जिसके ऑपोजिट साइड्स का जो पेयर है वो क्या होता है, एक दूसरे के पैरेलल होते हैं। Pair of opposite sides parallel to each other, that figure is called parallelogram. Pair of opposite sides parallel to each other, then that uh, that figure is called parallelogram. Is it clear? Opposite sides क्या हो जाएंगे, पैरेलल हो जाएंगे। देखो यहाँ पे ऑपोजिट साइड्स एक ही पेयर था जो पैरेलल था, ये देखो एक ही पेयर है जो पैरेलल है। यहाँ पे देखो दोनों पेयर पैरेलल है। पैरेललोग्राम और ट्रेपेजियम में डिफरेंस समझ में आ रहा है। यहाँ पे दोनों पेयर क्या है, पैरेलल है, तब वहां पे पैरेललोग्राम होगा। ठीक है, नेक्स्ट फोर्थ रेक्टेंगल। हाँ सर रेक्टेंगल भी तो पढ़े हुए हैं, बताओ बताओ फिर पढ़े हो ना आप लोग। रेक्टेंगल किसको बोलते हैं, रेक्टेंगल बताओ। तो रेक्टेंगल उसको बोलते हैं बच्चों। अब पैरेललोग्राम, पैरेललोग्राम का ही वो एक पार्ट है रेक्टेंगल। अब parallelogram which has each angle 90 degree, which has each angle 90 degree. ठीक है, एक पैरेललोग्राम बनाएंगे, देखो पैरेललोग्राम किसको बोलते हैं, जिसके पेयर ऑफ अपोजिट साइड्स क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं। तो देखो पेयर ऑफ अपोजिट साइड्स क्या है, पैरेलल है, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं, है ना। तो अपोजिट साइड्स पैरेलल हैं, बट इसमें एक कंडीशन है कि पैरेललोग्राम का ईच एंगल क्या हो जाए, अगर हम 90 डिग्री बना दें, ईच एंगल क्या बना दें, 90 डिग्री बना दें, तो ये क्या बन जाएगा, रेक्टेंगल बन जाएगा। इसी को और बढ़ाते हैं आगे, स्क्वायर, है ना, स्क्वायर। अब स्क्वायर भी क्या होता है, रेक्टेंगल का ही, अ, पार्ट होता है, तो रेक्टेंगल या फिर पैरेललोग्राम का ही पार्ट होगा। इसमें भी क्या होंगे, अपोजिट साइड्स एक दूसरे के पैरेलल होंगे, अपोजिट साइड्स पैरेलल होंगे, अपोजिट साइड्स पैरेलल होने के साथ साथ एक दूसरे के इक्वल भी होंगे। तो ऐसा पैरेललोग्राम जिसके चारों साइड्स क्या होते हैं, एक दूसरे के चारों साइड्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, और अपोजिट साइड्स एक दूसरे के पैरेलल होते हैं, और ईच एंगल क्या होता है आपका, each angle will be 90 degree, each angle will be 90 degree. देखो यहाँ पे अपोजिट साइड्स इक्वल नहीं है, यहाँ पे अपोजिट साइड्स क्या है, इक्वल नहीं है, पैरेलल है, है ना। इक्वल हो जाएंगे तो स्क्वायर बन जाएगा, पैरेलल रहेंगे और 90 डिग्री रहेगा तो रेक्टेंगल हो जाएगा, और अगर अपोजिट साइड्स पैरेलल है, 90 डिग्री नहीं है तो पैरेललोग्राम रहेगा। ठीक है, पैरेललोग्राम का एक और पार्ट होता है आपका, हम्म, वो, वो उसको बोलते हैं रोम्बस। क्या बोलते हैं, रोम्बस। ये भी पढ़े आपने, है ना। रोम्बस क्या होता है, पैरेललोग्राम ही होता है रोम्बस भी, बट एक कंडीशन है कि ये चारों साइड्स एक दूसरे से क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। पैरेललोग्राम ही है रोम्बस भी, पर चारों साइड्स क्या हो जाएंगे, अपोजिट, अपोजिट साइड्स एक दूसरे के पैरेलल तो होंगे, पर चारों साइड्स एक दूसरे के इक्वल भी हो जाएंगे। बट देखो यहाँ पे 90 डिग्री नहीं है, अगर 90 डिग्री हो जाएगा तो वो स्क्वायर बन जाएगा, और अगर 90 डिग्री नहीं है तो वो रोम्बस हो जाएगा। स्क्वायर और रोम्बस में डिफरेंस समझ में आ रहा है। स्क्वायर में क्या हो रहा है, ईच एंगल 90 डिग्री हो रहा है और चारों साइड्स इक्वल हो रहे हैं, और रोम्बस में देखो चारों साइड्स इक्वल है बट ईच एंगल 90 डिग्री नहीं है। समझ में आया ये सारी चीजें? Is it clear? Note down कर लिया आप लोगों ने, ठीक है। Next and last types of quadrilateral, एक होता है काइट। सब लोग पतंग उड़ाते हैं, है ना, तो काइट भी एक टाइप का क्या है, Quadrilateral शेप है। कैसे बनता है काइट? ये देखो, काइट के भी फोर साइड्स फिगर होता है ये भी, पर इसमें क्या होता है, इसमें दो साइड्स एक दूसरे के क्या होंगे, इक्वल होंगे, और दो साइड्स एडजेसेंट साइड्स बोल सकते हैं हम, है ना, कॉन्सेक्यूटिव साइड्स बोल सकते हैं। पढ़ा ना मैंने लास्ट लेक्चर में पढ़ाया था, कॉन्सेक्यूटिव साइड्स एडजेसेंट साइड्स किसको बोलते हैं, आजू बाजू वाले को। तो एडजेसेंट साइड्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, but opposite sides never be equal. देखो ये अपोजिट साइड्स इक्वल दिख रही है क्या आपको? नहीं। तो अपोजिट साइड्स इक्वल नहीं होंगे, सिर्फ एडजेसेंट साइड्स क्या होंगे, इक्वल होंगे। Then उस शेप को हम क्या बोलेंगे, काइट बोलेंगे। ठीक है। अच्छा बताओ काइट पैरेललोग्राम है क्या? नो, not at all, ये पैरेललोग्राम नहीं है, पैरेललोग्राम नहीं है। अच्छा रोम्बस पैरेललोग्राम है क्या? यस, रोम्बस पैरेललोग्राम है। स्क्वायर पैरेललोग्राम है क्या? यस, पैरेललोग्राम है। रेक्टेंगल पैरेललोग्राम है क्या? यस। अच्छा बताओ ट्रेपेजियम पैरेललोग्राम है क्या? नो, ट्रेपेजियम पैरेललोग्राम नहीं है। Parallelogram can be trapezium but trapezium can not be parallelogram. Trapezium can not be parallelogram, parallelogram can be trapezium. देखो इसमें एक साइड हमको क्या मिल रहा है, पेयर ऑफ साइड्स पैरेलल मिल रहा है, एक पेयर। तो हम बोल सकते हैं कि कहीं कहीं पे, मतलब रेयर केसेस में कि पैरेललोग्राम क्या बन सकता है, ट्रेपेजियम बन सकता है, बन सकता है, बन जाता है नहीं, बट ट्रेपेजियम तो पैरेललोग्राम का भी नहीं बन सकता, नेवर। ठीक है, तो ये सारे पैरेललोग्राम हैं, बट ये जो है हमारा ट्रेपेजियम जो है वो पैरेललोग्राम नहीं है। तो मैं पैरेललोग्राम पे इतना फोकस क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि आज की सारी कहानियाँ पैरेललोग्राम पे ही है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है बच्चों, नोट कर लिया आप लोगों ने? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हम्म, इसके पहले लेक्चर में हमने क्या किया था बच्चों कि कोई किसी भी शेप का हम क्या कर रहे थे, Quadrilateral बना रहे थे, उसमें ना तो कोई एंगल था फिक्स था, ना तो कुछ कुछ भी नहीं था, ना तो अपोजिट साइड्स पैरेलल है, नथिंग, है ना, हमने कुछ भी नहीं लिया था। पर आज की क्लास में हमको क्या करना है, कुछ स्पेसिफिक चीज़ें पढ़नी है। ठीक है, स्पेसिफिक चीज़ें पढ़नी है। अब उस स्पेसिफिक चीज़ों के बारे में, जैसे कि अब हमको पढ़ना है properties of parallelogram. अब ये स्पेसिफिक हो गया कि भैया ऐसा फोर साइड्स फिगर लेना है जिसमें pair of two opposite sides क्या होना चाहिए, पैरेलल होना चाहिए। ठीक है, पैरेललोग्राम मतलब pair of two opposite sides क्या होना चाहिए, पैरेलल होना चाहिए। ठीक है, हमने ले लिया। properties of parallelogram क्या कहता है, इन अ पैरेललोग्राम क्या क्या प्रॉपर्टीज होती है पैरेललोग्राम की, बता सकता है? आप लोगों ने पढ़ा हुआ है, चलो बताते जाओ। फर्स्ट, इन अ पैरेललोग्राम क्या क्या प्रॉपर्टी होती है, डायगोनल्स जो है, डायगोनल्स जो है, जब भी किसी पैरेललोग्राम में हम क्या करते हैं, एक डायगोनल ड्रॉ करते हैं। Diagonals है ना, पैरेललोग्राम का जो डायगोनल हम ड्रॉ करते हैं तो diagonals divide it, divide it into two, divide it into two congruent triangles, congruent triangles, ठीक है। जैसे कि हमने पैरेललोग्राम में ये हमने पैरेललोग्राम ड्रॉ किया और यहाँ पे मैं क्या करूँ, अगर डायगोनल ड्रॉ करता हूँ तो यहाँ पे देखो दो ट्रायंगल दिख रहे हैं। अब ये दोनों ट्रायंगल क्या होते हैं, आपस में एक दूसरे के कॉन्ग्रेंट होते हैं, चाहे मैं ये वाला डायगोनल ड्रॉ करूँ चाहे ऐसे ड्रॉ करूँ, ठीक है। तो डायगोनल जो है पैरेललोग्राम का जो डायगोनल है वो क्या करता है, उसको डिवाइड करता है इनटू टू कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल्स। ये बेसिक प्रॉपर्टी हमको याद रखनी है। सेकंड, सेकंड, सेकंड क्या है, opposite sides in a parallelogram, opposite sides are equal. अरे वाह, ये क्या चीज है भाई। अभी तक हम पैरेललोग्राम बोल रहे थे कि अपोजिट साइड्स क्या होती है, पैरेलल होती है, पर पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी है कि अपोजिट साइड्स पैरेलल होने के साथ साथ इक्वल भी होती है, ठीक है। Third, opposite angles are equal. Opposite angles भी क्या होते हैं इसके, इक्वल होते हैं। Very good. Fourth number, fourth property क्या कहती है, the diagonals, the diagonals, diagonals, the diagonals in a parallelogram, the diagonals bisect each other, diagonals bisect to bisect each other, ठीक है। अब अगर मैं क्या करूं, एक पैरेललोग्राम में दो दो बनेंगे डायगोनल, कितने बनेंगे, फोर साइड्स फिगर में हमेशा दो ही डायगोनल बन सकते हैं। तो दो डायगोनल मैंने ड्रॉ किया। अब ये एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, बाइसेक्ट कर रहे हैं। मतलब ये ओ पॉइंट दे दूं, इसको मैं ए बी सी डी दे दूं, तो यहाँ पे देखो ये साइड और ये साइड इक्वल है, ये साइड और ये साइड इक्वल है, बाइसेक्ट कर रहे हैं। बाइसेक्ट मतलब इक्वल पार्ट में डिवाइड करना। तो ये फोर प्रॉपर्टीज हैं पैरेललोग्राम की, जिसको हम यहाँ पे प्रूफ करके भी दिखाऊंगा बच्चों आपको। यहाँ पे मैं क्या करूंगा, प्रूफ भी करके दिखाऊंगा, ठीक है। एग्जाम में कभी कभी पूछ देता है, एनसीईआरटी बुक में भी अवेलेबल है, ये सारे थ्योरम्स के फॉर्म में अवेलेबल है, है ना, तो आप चेक कर सकते हैं। तो ये फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या कहती है कि diagonals divide it into two congruent triangles. तो मैं एक पैरेललोग्राम सबसे पहले ड्रॉ कर लूँ, एक पैरेललोग्राम ड्रॉ कर लेते हैं।
A B C D. अब यहाँ से मैं एक डायगोनल ड्रॉ कर देता हूँ। डायगोनल मैंने बी डी ड्रॉ कर लिया, आप ए सी ड्रॉ कर सकते हैं, कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं, कोई एक डायगोनल हम ड्रॉ करेंगे तभी तो हमको दो ट्रायंगल मिलेंगे। अब इन दोनों ट्रायंगल को हमको क्या करना है, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। मतलब हमको क्या प्रूफ करना है, to prove triangle A B D is congruent to triangle B D C. ये चीज प्रूफ करनी है। चलिए प्रूफ करते हैं, स्टार्ट करें। पेन कॉपी उठाओ मेरे साथ, आप लोग भी प्रूफ करो बच्चों, नोट करते जाओ, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि आपसे क्वेश्चन पूछ देगा show that the diagonal divide, show that in a parallelogram diagonal divide it into two congruent triangles, show that या प्रूव that, ऐसा करके क्वेश्चन पूछ देगा आपसे, ठीक है। तो जरूरी नहीं है कि ये थ्योरम है तो हमको नहीं पढ़ना है या इसकी प्रॉपर्टी है तो ऐसे रट के बैठ जाना, नहीं, इसके प्रूफ भी देखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि क्वेश्चंस कुछ भी आ सकता है। चलो देखते हैं, प्रूफ करते हैं। अब ये दोनों ट्रायंगल को हमको क्या करना है, प्रूफ करना है। तो दोनों ट्रायंगल में देखो, सबसे पहले आ, यहाँ पे हमको पता है पैरेललोग्राम में ऑपोजिट साइड्स क्या होती हैं, एक दूसरे के पैरेलल होती है। मतलब A B is parallel to C D, we have A B जो है पैरेलल है सी डी के, है ना। तो ए बी पैरेलल है सी डी के। अब कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करनी, अब कॉन्ग्रुएंसी रूल आप लोग पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं? पढ़े हैं सर लोअर क्लासेस में, है ना। इससे पहले वाले भी शायद मैंने पढ़ाया था, लाइंस एंड एंगल्स में मैंने पढ़ाया था कॉन्ग्रुएंसी रूल। कौन कौन से कॉन्ग्रुएंसी रूल होता है, A S A, S A S, ये सब होता है ना। तो यहाँ पे देखते हैं क्या अप्लाई होता है। तो आर एच एस भी होता है, हम्म, तो आर एच एस तो यहाँ पे अप्लाई नहीं होगा, राइट एंगल तो हमको मिल ही रहा है। चलो देखते हैं, A B is parallel to C D. अब ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल है। अब अगर मैं देखो डायगोनल यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ तो ये जो लाइन हो गई इस दोनों पैरेलल लाइन के लिए क्या हो गई, ट्रांसवर्सल लाइन हो गई। क्या हो गई, बी डी जो हो गई वो क्या हो गई, ट्रांसवर्सल लाइन। तो यहाँ पे लिखोगे B D is a transversal, transversal line, है ना। अब दो पैरेलल लाइन के बीच में अगर मैं एक ट्रांसवर्सल लाइन ड्रॉ करता हूँ तो लाइंस एंड एंगल्स में मैंने पढ़ाया है कि पढ़ाया है आपको कि करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स आपस में सब सारी चीज़ें क्या हो जाती है, इक्वल हो जाती हैं। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ कि angle A B D is equal to angle सी डी बी, ठीक है, ए बी डी और सी डी बी, मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल एक दूसरे के क्या हो गए, इक्वल हो गए। या फिर आप ऐसा ना समझ में आया ना बच्चों तो आप लोग क्या किया करो, वन टू दे दिया करो, ये वन टू, ये थ्री, ये फोर, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं अब angle one is equal to angle three, alternate interior angles दिख रहे हैं। अब यहाँ पे देखो हमको दो चीज पैरेलल मिल रही है, एक तो मिल रहा है A B is parallel to C D और दूसरा मिल रहा है, अ, A D is parallel to B C, है ना। ये वाली लाइन भी एक दूसरे के क्या होंगी, पैरेलल होंगी ना, ऑपोजिट साइड्स पैरेलल होते हैं पैरेललोग्राम में। अब ये दोनों लाइन पैरेलल है तो इसमें भी ये ट्रांसवर्सल बन रहा है, तो इसके बाद आप ये भी लिख सकते हो कि angle two is equal to angle four, ये लिख सकते हो आप बाय अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, आप लोग फुल फॉर्म में लिखना बच्चों, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, ठीक है। तो ये दो एंगल्स हमको क्या मिल गए, इक्वल मिल गए। ये दोनों ही दोनों ट्रायंगल में आते हैं दोनों एंगल्स। चलो दो एंगल तो मिल गया, अब और क्या ले सकते हैं, क्या ले सकते हैं और, हाँ यहाँ पे देखो मैंने एक डायगोनल ड्रॉ किया है, तो यहाँ पे B D is equal to B D, जो कि आपको क्या मिल रही है, कॉमन साइड मिल रहा है। B D is equal to B D क्या मिल रहा है, कॉमन साइड मिल रहा है, हो गया, hence proved. So, uh, by a angle side angle congruency, congruency rule क्या हो जाएगा, uh, triangle A B D is congruent to triangle B D C, है ना। ये का कॉन्ग्रुएंसी रूल लगा देंगे, एंगल साइड एंगल, ये ऐसे कॉन्ग्रुएंसी रूल से क्या हो गया, दोनों कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गए। तो ये देखो हमारा फर्स्ट, फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या हो गई यहाँ पे प्रूफ हो गई। फर्स्ट प्रॉपर्टी क्या कहता है, डायगोनल्स जो है डिवाइड करता है टू कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स में पैरेललोग्राम को, तो कर दिया भैया। अब सेकंड चीज बोल रहा है कि opposite sides are equal, opposite sides are equal. अब यहाँ पे लिख सकते हैं कि हमको पता है कि जब दो ट्रायंगल क्या हो गए, ये मैंने फर्स्ट चीज प्रूफ की थी, अब मैं सेकंड चीज प्रूफ कर रहा हूँ, है ना। तो सेकंड में आपको फिर से यहाँ तक बनाना ही है सेम टू सेम। फिर इसके आगे आपको क्या करना है कि जब दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गए तो उसके सारे एंगल सारे साइड्स क्या हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ therefore A B is equal to C D and, and A D is equal to B C by C P C T.
अब ये सीपीसीटी क्या होता है, ये सारी चीजें मैं आपको लाइंस एंड एंगल्स में बता चुका हूँ। Corresponding parts of congruent triangles, corresponding parts. अब ये तीन पार्ट तो हम ले चुके हैं ना, इसके अलावा जो बचे हुए पार्ट्स है वो भी क्या होंगे, इक्वल होंगे, तो मैं लिख दिया। अब देखो अपोजिट साइड्स क्या होगा, इक्वल हो गया, A B is equal to C D, A D is equal to B. अब थर्ड जो है, थर्ड भी इसी में आप सॉल्व कर सकते हो, यहाँ तक सॉल्व करने के बाद, यहाँ तक सॉल्व करने के बाद, तीनों में आपको यहाँ तक सेम टू सेम सॉल्व करना ही है। तो सेकंड में आपको एक लाइन और ये ऐड करनी है बाय सीपीसीटी। थर्ड में देखो, थर्ड में भी आपको यही लिखना है, है ना। ऑपोजिट एंगल्स बोल रहा है इक्वल, मतलब एंगल ए जो होगा एंगल सी के इक्वल होगा, एंगल ए जो है एंगल सी के इक्वल होगा। और अगर मैं ऐसा डायगोनल बनाता तो ये और ये भी इक्वल होता। तो सिमिलरली हम लिख सकते हैं angle B is equal to angle D by CPCT, लिख सकते हैं ना, बाय सीपीसीटी। ठीक, ये तीनों चीजें हमारी एक ही साथ प्रूफ हो गई, समझ में आया। तो अब आपको क्या करना है, ये प्रॉपर्टीज याद रखनी है और उसका प्रूफ भी याद रखना है कि क्वेश्चन अगर पूछ दिया तो बन जाना चाहिए। समझ में आया बच्चों? नोट कर लिया आप लोगों ने? पॉज करके नोट कर लो, आगे बढ़ते हैं। चलो अब फोर्थ प्रॉपर्टी क्या कहती है? फोर्थ प्रॉपर्टी आपसे कहती है कि ऑपोजिट एंगल्स आर इक्वल, नहीं, फोर्थ प्रॉपर्टी क्या है ये, the diagonals bisect each other. अब दो डायगोनल मैं यहाँ पे बनाता हूँ, अब मुझे एसी भी बनाना पड़ेगा, दोनों डायगोनल बनाना पड़ेगा। यहाँ पे क्या हो गया, ओ पॉइंट दे दिया मैंने। ये ट्रांसवर्सल वगैरह अब मेरे को बताने की जरूरत नहीं है, आप लोग समझ गए होंगे ना कैसे लेना है। ठीक, तो अब हमको इसको प्रूव करने के लिए, इसको प्रूव करने के लिए सबसे पहले हमको क्या प्रूव करना है, to prove O A is equal to O C and O B is equal to O D. ये चीज़ प्रूव करनी है कि एक दूसरे को क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं। चलो हाँ स्टार्ट करते हैं, लेट्स प्रूव। हम्म, कैसे प्रूफ करेंगे, चल प्रूफ करें। ठीक, इन दोनों ट्रायंगल को अगर मैं कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दूं, इन दोनों ट्रायंगल को मैं क्या कर दूं, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ। अच्छा, इससे पहले मैंने तीन चीजें क्या कर दी, प्रूफ कर दी ना। अब तीन चीजों को हम यूज कर सकते हैं, जैसे जैसे आप थ्योरम प्रूफ करते जाएंगे वैसे वैसे थ्योरम आगे आप यूज कर सकते हैं, you can use, use it. तो ये तीनों क्या किया, आ, चलो यहाँ पे इन दोनों ट्रायंगल को अगर मैं कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करता हूँ तो बाय सीपीसीटी से मैं ये सारी चीज़ें इक्वल लिख सकता हूँ, या इन दोनों ट्रायंगल को कोई सा भी आप ट्रायंगल ले सकते हो, कोई सा भी ट्रायंगल ले सकते हो। ठीक है, तो मैं in triangle A O B and triangle C O D, ये वाला ट्रायंगल लेता हूँ, ये ऊपर और ये नीचे, ठीक है। ये दो ट्रायंगल हम लेते हैं, इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने की कोशिश करते हैं। तो इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करोगे तो देखो हमको पता है कि ए बी जो है parallel to C D and A D जो है वो पैरेलल है किसके, बी सी के, है ना। ये दो चीज़ें हैं हमारे पास। अगेन मैं क्या कर सकता हूँ, ट्रांसवर्सल लाइन डायगोनल जो है क्या कर रहा है, ट्रांसवर्सल लाइन का काम कर रहा है, तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल से एंगल्स को क्या कर सकता हूँ, इक्वल लिख सकता हूँ। मतलब मैं लिख सकता हूँ angle one is equal to angle three, यहाँ पे टू नहीं देता अब, यहाँ पे फोर नहीं देता, angle one is equal to angle three, यहाँ पे टू दे देता हूँ और यहाँ पे फोर दे देता हूँ, and angle two is equal to angle four by alternate interior angles, ठीक है। बाय अल्टरनेट इंटीरियर एंगल से दो एंगल इक्वल प्रूफ हो गए, ठीक ठीक। अब अगर इसमें हमको एक साइड इक्वल मिल जाए तो हमको पता है कि ऑपोजिट साइड्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। मतलब मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि ए बी जो है वो सी डी के इक्वल है, because A B C D is a parallelogram, है ना। तो ए बी सी डी अगर पैरेललोग्राम है तो उसके ऑपोजिट साइड्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। हो गया। सो बाय कौन सा लगाएंगे, angle side angle congruency rule. Congruency rule क्या हो जाएगा, triangle A O B is congruent to triangle C O D. अब ये दोनों कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गए। अब एक बार कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गया तो बाकी सारी चीज़ें भी क्या हो जाती है, इक्वल हो जाती है दोनों ट्रायंगल की। तो देयरफॉर आप लिख सकते हो कि O A is equal to O C and O B is equal to O D by C P C T, corresponding parts of congruent triangles. समझ में आया बच्चों, ये सारी चारों प्रॉपर्टी आपको प्रूफ समझ में आया। आगे बढ़े, ठीक है, बढ़े। चलो और भी थ्योरम्स है बच्चों, उसको आगे हम कंटिन्यू करवाता हूँ मैं। जैसे कि एक और प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी नंबर फिफ्थ या थ्योरम नंबर फाइव बोल सकते हो आप, कि in a parallelogram the bisectors of any two consecutive angles intersect at right angle. मतलब एक पैरेललोग्राम ड्रॉ करते हैं हम ए बी सी डी, ये हमारा ए बी सी डी। अब मैं क्या करूं, किसी भी दो एंगल का मैं क्या करता हूं, बाइसेक्टर ड्रॉ करता हूं। डी का और सी का मैं क्या करता हूं, बाइसेक्टर ड्रॉ करता हूं। दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, ओ पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगे। तो अब ये आपको प्रूफ करना है कि यहाँ पे जो एंगल बन रहा है ओ पॉइंट पे वो कितना है, 90 डिग्री। टू प्रूव, हमको क्या प्रूफ करना है, angle C O D is equal to 90 degree. ये चीज़ हमको प्रूफ करनी है। सो स्टार्ट करें, बहुत सिंपल है, है ना, इट्स वेरी इजी। क्या क्या कर सकते हैं आप, सबसे पहले अब इस एंगल को क्या ले लो, 1 ले लो, इस एंगल को 2 ले लो। तो मैंने आपको लाइंस एंड एंगल्स में एक बात बताई थी कि दो पैरेलल लाइन के बीच, है ना, दो पैरेलल लाइन के बीच मतलब कॉन्सेक्यूटिव एंगल्स का सम जो होता है वो क्या होता है, कितना होता है, 180 डिग्री होता है। Transversal, same side of transversal angles बताया था, याद होगा। तो सेम साइड आउट यहाँ पे लिख सकते हो, by same side of transversal angles क्या हो जाएगा, angle C plus angle D is equal to 180 degree, है ना। अब हमको पता है ये दोनों बाइसेक्टर है, ओ डी और ओ सी जो है वो क्या है, बाइसेक्टर है, किसके, एंगल सी और एंगल डी के। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ एंगल सी जो है वो हाफ ऑफ एंगल सी जो है वो कितना है, हाफ ऑफ, नहीं ऐसा नहीं कर सकते, वेट वेट वेट, ठीक है। यहाँ पे क्या करेंगे हम, हाफ से इंटू कर देंगे इस पूरे इक्वेशन में, क्या कर दूँ, हाफ से इंटू कर दूँ, तो ये कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा। अब हाफ ऑफ एंगल सी कितना होगा, एंगल 2 के इक्वल होगा, और हाफ ऑफ एंगल डी किसके इक्वल होगा, एंगल 1 के इक्वल होगा। तो angle 1 plus angle 2 is equal to कितना मिल गया, 90 डिग्री मिल गया। बस एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दो, in triangle C O D by angle sum property, है ना, एंगल सम प्रॉपर्टी लगाएंगे, एंगल सम प्रॉपर्टी लगाएंगे तो क्या कहता है, angle 1 plus angle 2 plus angle C O D is equal to 180 degree. इन दोनों की वैल्यू कितनी है, 90 degree. Angle C O D is equal to 180 degree, तो एंगल सी ओ डी जो है वो कितना मिलेगा, 90 डिग्री मिलेगा, उधर जाके माइनस हो जाएगा। क्लियर है, हेंस प्रूव्ड। समझ में आया थ्योरम? तो आपको ये थ्योरम भी याद रखना है, या प्रॉपर्टी समझ लीजिए कि आ, किसी भी पैरेललोग्राम में दो एडजेसेंट एंगल्स या कॉन्सेक्यूटिव एंगल्स के जब बाइसेक्टर ड्रॉ करते हैं तो वो दोनों एक दूसरे को 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन थ्योरम नंबर 6 या प्रॉपर्टी नंबर 6 क्या कहता है, If diagonal of a parallelogram bisects one of the angles of the parallelogram, सबसे पहले मैं एक पैरेललोग्राम ड्रॉ कर देता हूँ। ये ए, ये बी, ये सी, ये डी, ये पैरेललोग्राम है हमारा। If diagonal of a parallelogram bisects one of the angles, अच्छा ये बोल रहा है कि इसका मैं एक डायगोनल ड्रॉ कर रहा हूँ, जैसे मैंने बी डी ड्रॉ किया तो ये क्या कर रहा है, एंगल डी को बाइसेक्ट कर रहा है, एंगल डी को बाइसेक्ट कर रहा है। तो हमको प्रूफ करना है कि अगर वो एंगल डी को बाइसेक्ट करता है तो as well as angle B को भी क्या करेगा, वो बाइसेक्ट करेगा। मतलब आपको प्रूफ करना है, टू प्रूव, टू प्रूव क्या प्रूफ करेंगे, A B D bisects angle B, है ना। एंगल डी को तो हमको गिवन है कि वो प्रूफ क्या कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है, पर हमको प्रूफ करना है कि अगर वो डी को बाइसेक्ट करेगा तो बी को भी क्या करेगा, बाइसेक्ट करेगा। कोई अगर एक डायगोनल ड्रॉ कर रहे हैं तो वो दोनों एंगल को क्या करना चाहिए, बाइसेक्ट करना चाहिए, ठीक है। ये भी एक प्रॉपर्टी है पैरेललोग्राम की। सो let's start, proof करते हैं। कैसे करेंगे, हम्म चलो कैसे करेंगे, कैसे करेंगे, कैसे करेंगे। हाँ, सबसे पहले हमको पता है कि ए बी जो है वो पैरेलल है किसके, बी सी डी के, है ना। अब ये डायगोनल आप लिए हो तो A B parallel C D ले लो, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल लिख दो, अल्टरनेट इंटीरियर, इसको मैं वन, इसको टू, इसको थ्री, इसको फोर दे देता हूँ, ठीक है। तो angle one is equal to angle three, angle two is equal to angle four by alternate interior angle, है ना। अल्टरनेट इंटीरियर एंगल से क्या हो गया, दोनों इक्वल हो गए। और एक चीज आपको क्या गिवन है, one is equal to two, ये हमको गिवन है, है ना। उसने बोला है कि ये जो डायगोनल है एक एंगल को बाइसेक्ट करता है तो दूसरे एंगल को भी बाइसेक्ट करेगा बोला है, तो एक एंगल को बाइसेक्ट करता है बोला है, मतलब ये चीज़ गिवन है, मतलब ये angle one is equal to क्या है, एंगल टू। अब इसको इक्वेशन नंबर टू, इसको इक्वेशन नंबर टू वन और इक्वेशन नंबर थ्री दे दो, तो आपको मिल जाएगा फ्रॉम, देखो अगर वन जो है टू के इक्वल है, ठीक है, एंगल वन जो है एंगल टू के इक्वल है, तो क्या हो जाएगा फ्रॉम वन टू एंड थ्री आपको मिल जाएगा angle three is equal to angle four. मिलेगा कि नहीं मिलेगा? एंगल वन जो है एंगल टू के इक्वल है, है ना, एंगल वन जो है एंगल टू के। चलो अगर ऐसा नहीं समझ में आ रहा है, हम लिख सकते हैं डायरेक्ट, नहीं समझ में आ रहा तो मैं आपको एक बेसिक तरीका बता रहा हूँ। देखो ऑपोजिट एंगल्स इक्वल होंगे इतना तो पता है, तो angle D is equal to angle B, angle D जो है वो angle one plus angle two के इक्वल होगा, और एंगल बी जो है वो angle three plus angle four के इक्वल होगा, है ना।
अब एंगल 2 जो है वो किसके इक्वल है, एंगल 4 के इक्वल है, तो मैं यहाँ पे एंगल 4 लिख देता हूँ, ये एंगल 3 एज इट इज रहने दो। यहाँ पे एंगल 4 को यहाँ पे चेंज कर दो, एंगल 4 की जगह हम क्या लिख सकते हैं, एंगल 2 लिख सकते हैं। अब यहाँ पे एंगल 2 की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, एंगल 1 लिख सकता हूँ। तो angle 1 angle 1 will be cancel out, तो angle 3 is equal to angle 4 मिल गया। हेंस प्रूव्ड, हेंस प्रूव्ड कि अगर वो एक एंगल को बाइसेक्ट करता है डायगोनल तो वो दूसरे एंगल को भी क्या करेगा, बाइसेक्ट करेगा। ये भी एक प्रॉपर्टी आपको याद रखनी है। प्रॉपर्टी नंबर 7 और theorem number 7, the angle bisectors of parallelogram form a rectangle. ये एक पैरेललोग्राम है, ठीक, पैरेललोग्राम है। अब ये क्या कर रहे हैं, इसके जो बाइसेक्टर्स हैं, सॉरी डायगोनल्स हैं, क्या बोल रहे हैं, the angle bisectors of a parallelogram form a rectangle. तो एंगल बाइसेक्टर्स है, डायगोनल नहीं है, क्या है, बाइसेक्टर्स। ये मैं इसका बाइसेक्टर ड्रॉ कर रहा हूँ, ये इसका बाइसेक्टर ड्रॉ कर रहा हूँ, ये दोनों क्या कर रहे हैं, इस पॉइंट पे मिल रहे हैं। इसका बाइसेक्टर ड्रॉ करूँगा ऐसे, इसका बाइसेक्टर ड्रॉ करूँगा ऐसे, ये यहाँ पे मिलेंगे, है ना। तो बीच में देखो एक फोर साइडेड फिगर मिल रहा है, है ना, फोर साइडेड फिगर मिल रहा है। तो इसी को हमको प्रूफ करना है कि ये क्या बन रहा है, रेक्टेंगल बन रहा है। यही हमको प्रूफ करना है। टू प्रूव, सबसे पहले नाम दे दूं ए बी सी डी, है ना, पी क्यू आर एस, ठीक है, पी क्यू आर एस, बीच वाले को पी क्यू आर एस नाम देते थे। तो to prove P Q R S is a rectangle, ये हमको प्रूफ करना है। अब रेक्टेंगल किसको बोलते हैं, एक ऐसा पैरेललोग्राम जिसका ईच एंगल कितना होता है, 90 डिग्री होता है। मतलब हमको प्रूफ करना है कि angle P is equal to angle S is equal to angle Q is equal to angle R is equal to 90 degree. हर एक एंगल कितना होना चाहिए, 90 डिग्री होना चाहिए, तभी हमको क्या होगा, वो रेक्टेंगल प्रूफ होगा। ठीक है, देखते हैं कैसे प्रूफ करेंगे। सोचो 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 कैसे प्रूफ करेंगे, सोचो, टेक योर टाइम, आप लोग ट्राई करो पहले। चलो मैं इसको एंगल 1 ले लेता हूँ, इसको एंगल 2 ले लेता हूँ। तो सबसे पहले in triangle A S D, In triangle A S D हमको पता है, देखो angle A plus angle D is equal to 180 degree लिख सकते हैं by same side of transversal angle, S S T A, same side of transversal angle से, है ना। तो अब मैं क्या करूं, इसको मल्टीप्लाई कर दूँ, हाफ से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, सेम जैसे इसमें किया था हमने, किसमें किया था, फिफ्थ नंबर प्रॉपर्टी में, तो ये 90 डिग्री आ गया। अब हाफ ऑफ एंगल ए जो है वो एंगल 1 के इक्वल होगा, हाफ ऑफ एंगल डी जो है वो एंगल 2 के इक्वल होगा, मतलब 90 डिग्री। इसको इक्वेशन नंबर 1 दे दो, एंगल 1 प्लस एंगल 2 की वैल्यू कितनी आ गई, 90 डिग्री आ गई। अब in triangle A S D angle sum property लगा दो, तो angle 1 plus angle 2 plus angle A S D is equal to 180 degree. तो इसकी वैल्यू 90 डिग्री है, तो एंगल ए एस डी की वैल्यू भी कितनी आ जाएगी, 90 डिग्री आ जाएगी, सेम टू सेम। तो ये वाला बच्चों अगर 90 डिग्री है, ये एस, ये 90 डिग्री है तो ये भी 90 डिग्री होगा, है ना। क्यों होगा, angle P S R is equal to angle A S D is equal to 90 degree by vertically opposite angles, है ना, बाय वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। अब ये हमारा एंगल 90 डिग्री प्रूफ हो गया। सिमिलरली आप लिख सकते हो, आपको प्रूफ करने की जरूरत नहीं है। Similarly angle P is equal to angle Q is equal to angle R 90 degree, same to same. उसको भी आपको क्या करना है, बाकी तीनों को भी, जैसे इधर वाला ट्राइंगल ले लेंगे तो इधर ये 90 डिग्री आ जाएगा, तो वर्टिकल अपोजिट से ये 90 डिग्री आ जाएगा। तो ऐसे करके आपको क्या करना है, प्रूफ करना है। सिमिलरली करके आप उसको लिख सकते हैं। तो चारों एंगल 90 डिग्री हो गए, हैंस प्रूफ्ड कि P Q R S is a rectangle, P Q R S is a rectangle, hence proved. तो ये सारी प्रॉपर्टी है या थ्योरम्स हैं जिसको आपको याद रखना है। मैं एक बार फिर से क्या कर देता हूँ, आपको रिमाइंड करवा देता हूँ। सबसे पहला आपको बताया था कि पैरेललोग्राम का अगर एक डायगोनल ड्रॉ करते हैं तो वो क्या करता है, दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल में उसको डिवाइड कर देता है। दूसरा, ऑपोजिट साइड्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तीसरा, ऑपोजिट एंगल्स क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। और चौथा, फोर्थ क्या बताया था, हम्म फोर्थ क्या बताया था, सोचो सोचो क्या बताया था फोर्थ। फोर्थ बताया था कि डायगोनल्स जो हैं एक दूसरे को क्या करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं, है ना। डायगोनल्स क्या करते हैं, एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। और उसके बाद फिफ्थ नंबर, फिफ्थ नंबर में मैंने क्या बताया कि जब भी मैं क्या करूं, किसी दो एंगल के बाइसेक्टर ड्रॉ करता हूं तो वो दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं, 90 डिग्री पे इंटरसेक्ट करते हैं। सिक्स्थ नंबर मैंने क्या बताया कि एक डायगोनल जो है अगर एक एंगल को बाइसेक्ट करेगा तो दूसरे एंगल को भी क्या करेगा, बाइसेक्ट करेगा।
Seventh number and last number मैंने ये बताया कि अगर मैं क्या कर दूं, चारों एंगल्स के बाइसेक्टर ड्रॉ करता हूं तो चारों एक दूसरे को क्या करते हैं, बीच में एक शेप बनाते हैं, तो उस शेप, वो शेप कैसा बनना चाहिए, रेक्टेंगल बनता है। वो कैसा बनता है, रेक्टेंगल बनता है। तो ये सात टाइप के आपको प्रॉपर्टी बता दी मैंने पैरेललोग्राम की। सो आप प्रैक्टिस करो, क्वेश्चंस बनाओ और डाउट्स निकालो। इसके नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको क्या करूंगा, क्वेश्चंस कराऊंगा। Okay, so bye bye, take care, see in the next lecture.